तो स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लारमानराहीम अब हमने जिस पर काम करना है यह कॉल्ड गॉशियन मिक्स्टर मॉडल्स गॉशियन जैसे की नाम से जाहर है कि गॉशियन हर दफ़ा याड़ाता है किसी ने किसी अलिगुरिथम की शेप में अगर आपको नहीं पता तो नॉर्मल डिस्टिबिशन क्या होती है जो डिस्टिबिशन कुछ इस तरीके से बैल कर बना रही हो ठीक है यह आपके सामने बैल कर बा रही है अगर डिस्टिबिशन को इस तरीके से बैल कर बना रही हो तो उसे हम नॉर्मल डिस्टिबिशन बोलत इसको मीन भी कह सकते हैं मिसवर्गत और मेडियन या बाक्की सेंटर टेंडेंसी भी होते हैं यह होता है मीन तो अगर हम मीन को सेंटर में रखें तो इसका मतलब इसका वेरींश भी होगा जो लेफ्ट राइड या राइट उस चीज को पहला रहा है for example if this is mean तो हमारे पास यहां से यहां तक इसका variance भी पहला हुए for example this one is also variance, this one is also variance, this one is also variance, ठीक है जिसको हम for example standard deviation बोल सकते हैं या हम उसको variance co-variance इस तरह की terms आती हैं वो हम बोल सकते हैं for now अगर आप पूरे के पूरे data को एक plane में ऐसे single space के one dimension plane के अंदर plot करें न तो it will make a shape like this एक का, दूसरे का Gaussian distribution, तीसरे की, चोथी and so on and so forth इसकी base पे अब अगर आप clustering करें तो this is called Gaussian mixture model, simply वो कैसे, आप क्या करते हैं जहां पे क्योंकि density based cluster है न फिलाल अगर हम देखें इसको, ठीक है ये भी आपकी density को calculate करता है कैसे density को calculate करता है आपको पता है, कि center का मतलब है कि यहां पे data ज्यादा आ रहा है इस जगा पे, राइट, वहां पे density ज्यादा है, तो इसका मतलब यह हुआ, कि अगर हम दो curves की overlap देखें, for example, एक point यहां पे हैं हमारे पास unknown की Gaussian distribution is something like this और दूसरी की is something like this हम कैसे find out करते हैं कि यह वाला इस cluster का हिस्सा है या इस cluster का, based on the distance from that point to the curve like this, यह distance हम find out करते हैं, ठीक है साफ पता चल रहा है कि इसका जो cluster है, वो left side में बनेगा, क्यों? क्योंके 100 में से तकरीबन 70% जो distance increased किया है, वो इस side का किया है, so we can classify that point into left side of cluster, और अगर इसकी बात की जाए, तो यह तो total ही right side के cluster में जा रहा है, क्योंके वहाँ पे distance अगर measure करें, तो इसी का है दूसरे का तो है यह नहीं है तो अगर कोई point यहाँ पे आ जाए, या center में आ जाए, तो इसका distance तकरीबन 50-50 दोनों का हो जाता है, for that we will see कि उसको कैसे define करना है, but for the other thing is, कि आप distance की base पे clusters को divide करें, ठीक है, from that x-axis towards the curves जो आपकी बनी होती है, normal distribution की, ठीक है, तो basically इसी base पे ही यह सारे का सारा model जो है, वो आपको clustering करके दे देता है, अब यह देखने को बहुत असान लग रहा है, क्योंकि हमने इसको one dimensional space पे draw किया है, ठीक है, 2D पे करें, तो क्या होता है, आपके पास कुछ इस तरीके से ना ring type बनते हैं, something like और यह रिंग आपके points को show करते हैं, कि यहां पे आपका point है, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, और यह जो center होती है ना, किसी भी एक ring की, this is the peak, जो उपर से आपको नजर आती है, ठीक है, फिर जो दूसरा ring है, यहां पे इसकी चोड़ाई को show कर रहे, तीसरा ring जो है, यह at the end, इसकी और चोड़ाई को show कर रहे, यह जितने ring ज्यादा चोड़े होते जाएंगे, wider होते जाएंगे, उतनी ही आपकी curve wider होती जाएगी, ठीक है, so that's how we represent the data in one dimension, जो हमने यहां पे अभी किया, तो अगर मैं इसकी इर्दगी रिंग डालों, तो कुछ इस तरीके से होंगे, यार इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, वो अक्सर उकात आप जाएंगे ना, मेलों में, तो आपको वो ऐसे चूड़ियां सी देते हैं, बड़े-बड़े बनी हुई, तो आपने ऐसे जिस चीज़ पे आगी, वो आपकी चीज़ हो जाती है, ऐसे होता है ना, तो अगर उसी को आप, एक ट्रैफिक वाली जो कौने होती है, ट्रैफिक वार्डन ने ने रखी होती, कि यहां से नहीं गुज़ना रेड गलर की, अगर उसके उपर इस तरीके से वो रिंग डालें, तो यह वो ही कॉंसेप्ट है कि रिंग की चुड़ाई आपको बताती है, कि कौन की चुड़ाई, यानि कि यह नॉर्मल डिस्टिब्यूशन किस तरीके से मैच हो रही होगी, और यार यही कॉंसेप्ट है सारा गॉशन मिक्शर मॉडल गा, और कुछ नहीं है, आप वन डैमेंशन जो है, वो कौन को समझ लें, रिंग आपकी टू डैमेंशन है, और इसी को अगर थ्री डैमेंशन में लेके जाना है, तो अगर आपके पास ओरिजिनल में कौन अवेलेबल है, कार्ड पे नहीं, अगर यह कार्ड वाली कौन है, मतलब एक तरफ से चप्टी है, बिल्कुल चप्टी है, तो वो क्या होगी, वो टू डैमेंशन है, अगर थ्री डी में आ तो वो असल कौन जो आप ले हैं, और उसके उपर चूडियां चणाने लग जाएं, और उसकी बेस पे आप डेटा को डिफाइन करते हैं, अब यहां से आपको समझ आगी होगी, कि जो डेटा यहां पे लाई कर रहा है, वो इसका मतलब है, कि गौशियन डिस्टिबूशन के कोने पे आ रहा है, यानि कि बड़े रिंग वाला डेटा गौशियन के कोने पे है, छोटे वाला डेटा पक्की बात है, इसका क्लस्टर है समझागी? तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब आपके पास 2D शेप्स के अंदर Gaussian distribution कभी आ जाए, तो परिशान होने वाली तो बात ही नहीं है और इसी के base पे cluster बनते हैं, ठीक है? अब आपका data क्या करते है? आप अपने data को 2D स्पेस के अंदर draw करते हैं, based on these length of, sorry, radius or diameter of these rings. यह वही रिंग हैं, जो आप अगर किसी दरख्त की लकड़ी को काटे हैं, तो बीच में नजर आते हैं ना, जिससे आप उमर का अंदाजा लगाते हैं, तो आप इसी, इनी rings को तश्भी दे सकते हैं, कि they can make a kind of peak like this. जो center में है, they are like this much smaller, और इसका मतलब है कि यह mean के पास हैं, यानि कि जो point यहां पे आया, वो इसी cluster का है, जो कोने पे आया, वो इसका भी हो सकता है, वो किसी और cluster का भी हो सकता है, सही है, समझागी बात की, यह वो ही चीज़ है, अगर हम बाकी points की देखें, तो यह हमारा distance भी हम calculate कर सकते हैं, ठीक है, so normal distribution का concept और यहां पे clustering इसी base पे जलती है, और Gaussian mixture model इसी base पे आपको result देते हैं, ठीक है, मैंने try की है, आपको एक अच्छे तरीके से समझाने, कि if you still have any question, तो आप हमसे, तो आप अभी पूछ सकते हैं, अब आगे बात करते हैं, अक्सर अकात आपने statistics में भी देखे, जितनी हमने नॉर्मल distribution की मतमारी है, इस पूरे course में, शाहिद ही किसी छीज को ज्यादा पढ़ा हो, ठीक है, तो अगर नॉर्मल distribution का हमें पता है, कि कितने percent data हो, तो वहां पे कितना आता है, अगर standard aviation one है, तो उसमें 95 percent data है, so on and so forth, तो अब उस पे भी discussion कर सकते हैं, but the point is, अगर overlapping आ जाए ना cluster, तो normal distribution उनको भी separate कर देती है, यानि कि gaussian mixture models, overlapping clusters को भी, यानि कि जो आपस में घुले मिले होते हैं ना, उनको भी separate कर देते, कैसे, वो ही मैंने आपको example दी, एक मैं बहुत अच्छी एक और example देता हूँ, कि एक point अगर यहाँ पे आपके पास आया है ना, ठीक है, तो आप इसको रंग कर सकते हैं, for example, यह है point, यह जितना green के अंदर है, उतना green कलर का इसके अंदर रंग कर दें, आप, लाइक देश, कि यह इतना green कलर का है, ठी simply हम अंदाजा लगा सकते हैं, जिसका color ज्यादा है, यानि कि जितना distance है उस point से, उसका mean का या आपके normal distribution का, उस cluster में यह जाएगा, तो numbers की game है, जो distance ज्यादा हुआ, वो हमारा cluster है, जो distance का हुआ, वो हमारा cluster नहीं है, simple, Gaussian mix model इसी theory पे काम करता है, ठीक है, अब आगे जलते ह हैं, इसको बड़ी detail में देखते हैं, यह बड़ा आपको छोटा सा तारफ करवाया है कि कौन-कौन से parameters होते हैं, इसके अंदर क्या-क्या चीज़े होती है, ठीक है, यह Gaussian mixture model का 2019 का Oscar Carrasco ने, यह लिखा हुए blog, इसमें कुछ घलतियां भी है, and we are going to find out those as well, मैं blogs को क्यों choose कर र and write, ठीक है, करें जी start, आपको आता है, यह सारा मैंने आपको theory भी बता दी, आप लफजों की खेल में देखते हैं, कि Gaussian mixture model क्या होता है, फिर मैं आपको एक whiteboard पर समझाऊंगा, simply, जब भी आपने कोई चीज लिखनी है, broad से narrow की तरफ आना है, तो जब भी आपने कोई blog लिखना है, या अपना portfolio पर कोई चीज डालनी, broad से narrow, start करें कि in the world of machine learning, ठीक है, फिर आप आएं जी supervised, unsupervised होती है, the main difference between both lies in the nature of data as well as the approaches used to deal with it, ठीक है, direct तीसरी line में वो gap clustering पे, start कभी भी main topic से ना करें, थोड़ा सा background knowledge दें कि क्यों यह हो रहा है, फिर, clustering इस्दान supervised learning, same, वो ही चीज़ें जो हमने बार-बार discuss की है, होता गया इसके अंदर, हमारा dataset कुछ common characteristics का होता है, तो उस dataset को जब हम उन common characteristics की base पे classify करते हैं, एक या दो चीज़ों के दरम्यान, या groups के दर so, how does it differ between these two things, अभी उस चीज़ को देखे हैं, please note that we are now introducing some additional notions, notation sorry, here mu1 and mu2 are the centroids for each clusters, ठीक है, mu1 and mu2, आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं, scientifically, जो भी चीज़ सेंटर में होती है, उसे mu भी कह देते हैं, और उसी को हम mean भी बोलते हैं, अगर देखा जाया है, सभी का mean जो है, वो center में आता है, Gaussian mixture model के अंदर भी हमने यही रखा, mu1, mu2, mu3, mu4, ठीक है, अब आगे चलते हैं, of each cluster and our parameters then identify each of these, a popular clustering algorithm is known as k-means, which will follow an iterative approach, जो हमने सारा पढ़ लिया, उसमें centroid होते हैं, so on and so forth, यहां पर वही लिखा हुए, ठीक है, the later are labeled as the part of cluster that is defined by their closest centroid, हमने k-means clustering पढ़ी, उसने बता दिया कि जी k-means की base वे हम यह कर सकते हैं, और हम बार-बार यह काम करते रहते हैं, until unless सारे के सारे clusters हमारे पास आ रहे, ठीक है, one important practice of k-means cluster is a hard clustering method, which means that it will associate each point to one and only one cluster, ठीक है, एक point को एक ही cluster में वो ले के आएगा, this is called hard clustering, एक होती है soft clustering, उसके बारे में हम लिखेंगे, अगर आपको नहीं पता तो यह keyword लिख लें, तो इसको भी हम सर्च करते हैं, A limitation to this approach is, that there is no uncertainty, major or probability that tells us how much a data point is associated with a specific cluster, कुछ समझ आई बात की के में की limitation क्या है, कि वो variance नहीं हमें देता, मतलब क्या, अगर एक cluster के अंदर कोई चीज आगी है, तो वो यह नहीं हमें बताता, कितने फीसद यह इसके साथ belong करता है, वो उठा के डाल देता है, बस यसी के, समझ आई बात की, जो यहां पर बात वो समझाना चाहा रहा है, तो इसका मतलब यह हुआ, hard clustering का मतलब यह है, कि सख्त long day वाला cluster, यानि कि वो सख्ती से कहता है, यही काम होना है, इस से आगे कुछ नहीं है, ठीक है, and then, so what about using a soft clustering instead of hard one, this is exactly Gaussian mixture models, soft one क्या होता है, वो कहता है, अच्छा बताओ भई, कहां पर जाना है, बचा यहने लग जाता है, नहीं जी left side, दिल तो कर रहा होगा ना तुम्हारा right पर, वहां जी कर रहा है, लेकिन 70% मेरा इस side पर कर रहा है, 30% इस side पर कर रहा है, तो वो उस base पर calculation करना है, यानि कि soft hearted होगी, सख्ती से नहीं, कि नहीं, तुमने इधर ही जाना है, या इधर जाओ, या छोड़ के घर जाओ, तो अगर आप soft clustering की बात करें, तो soft clustering वो है, जो आपको एक hard clustering की बज़ाए, choose करने में help करें कि कि side पर इसके जाना ज्यादा बनते हैं, ठीक है, और इसी वज़ा से इसको GMM बोलते हैं, Gaussian mixture models है, यानि कि mix करता है Gaussian distributions को at one plane, let's now discuss the method further, समझागी hard and soft की, ठीक है, hard clustering वो है, जो उठा के मूँ जो मर्जी कर दे, let's move towards, a Gaussian mixture is a function that comprises several Gaussians, मैंने आपको पहले बता दिया, कि खिचडी of many normal distributions is called Gaussian mixture models, each identified by k, यानि के एक से लेके k तक, ठीक है, submission of one, two, something, where k is the number of clusters of our data set, सही है, जितने भी clusters होंगे, उतनी normal distributions होंगे, simply, सही है, each Gaussian k is the mixture of, comprised of the following parameters, कौन-कौन सा, mu है, mean, जो मैंने आपको पहले बता दिया, और आपको भी पता है, a covariance that defines its width, वो भी मैंने आपको बता दिया, जिसको हम आपने standard deviation बोला है, ठीक है, this would equivalent to the dimension of an ellipsoid in the multivariate scenario, we will see that in multivariate scenario, but for now, we know that egg का mean होता है, और उसका dispersion होता है, जो side ओं पर फैला होता है, ठीक है, then, a mixing probability, इसको हम क्या बोलते हैं, साइन को, क्यों हो पाई, इसको क्या बोलते हैं, पाई, और इसकी value क्या होती है, by बटे 7, 3.142222 बढ़ती जाती है, बहुत आगे तक जाती है, ठीक है, that defines how big or small the Gaussian function will be, पाई कहां पर use की जाती है, कोई idea है, कब कब पाई हमारे दिमाग में आती है, कि अब पाई का use होगा, पाई आर स्केर आपने सुना होगा, इसके इलावा, स्फियर वगएरा के लिए, सरकल वगएरा के लिए, ऐसे ही है, तो जो मैंने आपको तकौन की example दिया, वो याद रहेगी, नो वी विल सी के पाई कैसे यहां पर use होती है, ठीक है, पहले याद रखें, let's now illustrate these parameters graphically, मैंने आपको बता दिया, mu1, mu2, mu3, फिर उनका जो distance है, ठीक है, from one to another one, समझे आगी बात की, अब आगे move करते हैं, यह कुछ उसने equation बताई हुई है बकाईदा, कि यह भी हो सकता है इस तरीके से mathematical background की base पे, here we can see that, there are three Gaussian functions, hence k कितना हो गया हमारे पास, three, Gaussian functions का मतलब यह है के हमारे पास, तीन Gaussian distributions बन रही है, तीन Gaussian functions हैं, ठीक है, और πाई क्या है, पाई यहाँ पे बताई गई थी, how big or small is the Gaussian, तो यहाँ पे पाई ही define कर रहा है, के यहाँ पे यह वाला function बड़ा की हूँ है और blue वाला चोटा की हूँ है, ठीक है, अगर हम इसको देखें, Gaussian explains the data contain in each of the three clusters available, the mixing coefficients are themselves probabilities and must meet the condition, ठीक है, अब आगे चलते हैं, यह जो points मैंने आपको बताए हैं ना, इसको आपने कुछ इस तरीके से सोचना है, यह जो मैंने आपको पहले line ने बना के दी थी, ठीक है, यह अगर आप उपर खड़े होके देखें ना, मतलब इसके उपर खड़े हुएं, यहाँ पे आप, और उपर से नीचे को देख रहे हैं अपनी distribution को, that's why it's being used here, कि कितना उसकी लंबाई ज्यादा होनी है और कितना उसने नीचे को जाना, based on these circles, तो पाई हमें बताएगी ना, क्योंकि पाई circles में use होता है, समझारी बात की कि पाई क्यों हमें बताएगी, अगर आप इसमें देखेंगे, इधर तो पाई, पाई कुछ नहीं है, ठीक है, but the concept behind Gaussian Mixture Model is to draw these kind of circles, जो आपको at the end यही वाली shape देते हैं, but based on the circle का जो आपका diameter बगएरा होता है, ओके, तो equation यह आपके सामने लिखी हुई है, आप इसको detail में देख भी सकते हैं, but I would suggest directly go to words, के यह Gaussian Mixture Model हमें कैसे यह सारा कुछ बना के देता है, और data किस तरीके से divide हो जाता है, ठीक है, simply इसके अंदर होता क्या है, mathematics को देख के आप परिशान होंगे, I know that, don't worry, यहाँ पर जो हमारे पास, यह है, यह क्या चीज़ है, अगर कोई देख के अंदाजा लगा के बता सके, कि इस तरीके का काम अंदर में एक और जगा भी किया था, चलें इसको देख लेते हैं, बेस्थियोरम याद है, तो जब भी probability की बात होगी, तो वहाँ पर भी इस थियोरम लगेगा, जिसको बेजियन मॉडल भी आप कहा सकते हैं, तो यहाँ पर भी probabilities calculate होती, और probabilities की बेस पर बताया जाता है, कि यह किस cluster में जाने के chances ज्यादा हैं, यानि के, मैं आपको एक example देता हूँ, आपके पास total probability है 1, to go into red cluster, और, अगर इसी को, yellow में जाने की करने, तो यह भी total probability 1 है, लेकिन अगर, कुछ probability इसकी आजाती 0.3, तो जाहरी बात है, इस side पर सिरफ red cluster बचा होगा, तो इसकी होजागी 0.7, so this is how you calculate the probability, based on the overlap of each, Gaussian distribution, ठीक है, जो यहाँ पर overlap हो रहे है, तो इस वज़ा से इसके अंदर, probability का रोल है, like, this one, यहाँ पर अगर कोई point आ रहा है, तो यह क्यों green में जा रहा है, और क्यों blue में नहीं जा रहा है, अगर यह blue में है, तो यह क्यों blue में है, उसकी reason यह है कि distance की base पर, आपकी probability calculate होती है, right, जारी बात है, यह जितना भी काम है, यह mathematicians का आगाम है, basically, और इसी के उपर यह सारा खुद से बना के भी करते हैं, खैर, अब एक और चीज़ आपको बताता हूँ अभी, कि अक्सर उकात आपने देखा होगा, कि जब भी आप कोई algorithm लगा रहे होते हैं, लोग ये इस तरीके से को function define करने बैठ जाते हैं, advanced stages पर अगर आप जाएं, देखा होगा आपने, कि वो क्या करते हैं, अपने पूरी के पूरी एक pipeline का एक function सा define कर लेते हैं, कि यहाँ पे सिरफ x रखना है, और सारे के सारा pipeline लग जानी है, so you can do that one as well, अगर थोड़ा से advanced level पर जाएं ना, तो वो traditional बाते हैं शोड़ दे हैं, अब थोड़ा थोड़ा advanced level पर जाएं, कि initialize cluster या for example, आपने पूरी pipeline बनानी है ना, तो एक function के अंदर उसे define कर लें, ताके future के अंदर बार-बार जाब उसे fit करें, predict करें तो आप उसे use करें, जारी बात है, code आप खुद से नहीं करते, और आपने देखा होगा, आज कल coding पर हम practice भी कम कर रहे हैं, reason यह है कि दुनिया change होरी भाई से इसी बात है, code आपको बने बनाएं मिल जाने, if you don't know the theory behind it, it would be difficult, और रही बात Gaussian Mixer model की यह आपने पहले से पढ़ा हुआ है, so you should know, किस तरीके से इस model के parameters को हम check करते हैं, अब यह जो clusters हमारे पास दाइरे आ रहे हैं, यह आपको कुछ तो बता रहे हैं, कि यह चल क्या रहा है यहां पर, इनकी समझ आ रही है, कि यह जो आ रहा है हमारे पास, यह clustering जो बने हुए है हमारे पास, यहां पर different किसम के, और बकाइदा यह GIF file है, I think so, yes, यहां पर आप चेक कर रहे हैं, कि यह वाला जो cluster है, इसकी जो peak है, यह differentiation की base पे, यहां पर standard deviation यहां पर जा रही है, standard में इसका mean है, इससी बड़ा से वहां से light होता जा रहा है color, ठीक है, इस side पे, लेकिन यह starting point कहीं से होता है, फिर centroid को set करते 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 करते, फिर यह आगे चलता रहता है, और at the end, यह हमारे पास इसी वज़ा से soft core policy है, बाकी जारी बात है, question mixture models की और भी काफी चीज़ें हैं, जो हमने maintain करना ही होती है, तो इसके parameter कौन कौन से होंगे, जो हम set करेंगे, उसके उपर हम आते हैं, जी, आपने भी पढ़ा question mixture model, और यह जो है, यह वाला, मैं आपको send भी कर देता हूँ भी, mathematics जो है, यह जो blog मैंने यहां पर आपको दिखाया है, यह pure mathematician, यह statisticians का काम है, जो basic data scientist पढ़ने वाले लोग हैं, वो उनको भी फिलाल इसकी जरूरत नहीं है, इतनी hardcore theory में जानेगी, जी, parameters कौन-कौन से होगी, जाद ही मत वाले, जाद ही मत वाले, hyperparameter वो जो हम tune कर सके, तो अगर आप circuit learn के अंदर जाएं, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर simply आप लिखें, gaussian mixture models और उसके hyperparameter आप चेक करें, तो वहाँ से भी आपके पास आ सकते हैं, circuit learn के उपर, झाद ही मत वाले, मत वाले, झाल्याँ, नहीं तो दूसरा तरीका का रही है आपके सामने में आपको दिखा देता हूँ सिंप्ली आप गॉशन मिक्सर मॉडल को इंपोर्ट करें ब्लॉब्स जो हैं यह बिसिकली क्लिस्टर का डेटा है मैं फिर बता रहूं परिशान नहीं होना इससे यह खुद से बनाए हैं कि यह क्लिस्टर हैं भई हमें पता है कि यह क्लिस्टर है ठीक है तो गॉशन मिक्सर मॉडल आप लगाएं एंड कॉम्पोनेंट आप बता दें ठीक है यह फॉर है आप इनको बढ़ाते जाएंगे तो आपके पास डेटा डिफरेंट आता जाएगा अगर आपको ना समझ आए कि पैरामेटर कौन कौन से दनी यू कन टेक दोस परामेटर्स फ्रम्ड ठीक है डिरेक्ली आपको पता चल जाएंगे और अगर यह ना समझ लगे कि को वेरियंस टाइप क्या हम ले रहे हैं कितनी ल आप चेक करें हमारा डेटा फोरण चेंज हो रहा है अगर मैं इसकी रैंडम स्टेट भी 2042 कर दूं तो रैंडम स्टेट 42 जीरो भी कर सकते हैं यू नौ देट और यहां से मैं फुल को हटा देता हूं तो इसके डिफार्ट जो है वो फुल चल गए ठीक है फुल का मतलब यह है कि को वेरियंस अगर एक गॉशन मिक्शन मॉडल का आ रहा है तो कितने परसंट डेटा वहां से प्रॉबबिलिटी में लेने है बलके बहतर यह है कि मैं है हमारे पास क्योंकि यह ऐसा पॉइंट है जो बाद में मसला कर सकते हैं यहां पर यह स्क्रीन आपको नज़र आ रही है दोबारा से ठीक है अगर मैं अपने पास को वेरियंस यानि के जो हमारे पास वेरियंस यहां से यहां तक टोटल ओवराल होती है यह हमारे पास एक डिस्टिब्यूशन इस तरीके से बनती है और में से लास्ट तक का डिस्टेंस जो है उसकी वेरियेशन होती है ठीक है यहां से यहां तर और आपने देखा होगा कि एकसर हो कहा था पूरे का पूरा वेरियंस नहीं लेते यू डिवाइड दैट इन्टो आपा इसको कोड़ीर के विटा लएक करते आप को सकतै है ठीक है इस वजञेस के अंदर और बाकी मैं गये यह यहां से विचास थे के लोट नहीं ज्याएगा यहां से लेना ये बहुत ज्यादा जरूरी है ठीक है and you should know के covariance कितना रखना है for example यहां से इतना सा लिया गया है इस डियाग्राम के अंदर so the the points inside that area will belong to green one obviously क्योंकि उसका distance वहां पे ज्यादा हो रहा हूँ based on the other parameters as well इस पर जासे covariance का हमें पता होना चाहिए कितना लिन है and then there are other parameters जो भी मैंने आपको बता हैं अब mean matrix कौनंगों से इसके उसके बारे में बात करते हैं जी को कि ग्याध्रीक्स कौनंगों से क्लस्टरिंग के मैट्रिक्स आपने गवॉर की है कि तकρίबन मिलते जुलते ही होते हैं अगर नहीं की ग्हौर तो अब कर ले ले मैं इसकी कोडिंग इस वज़िया से नहीं दिखा रहा विकॉस दिस वाज यूर असाइनमेंट तो की अभी मैं यहां से रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूं